Hey guys, welcome back again to our fresh video. तो फ्रेंड्स, सुप्रीम कोर्ट की तरफ से आपका जो रिव्यू पिटीशन का result आ चुका है। तो फ्रेंड्स, ये काफ़ी डिसअपॉइंटेड ज़रूर है प्राइवेट कैंडिडेट्स के लिए कि जो आपके एग्ज़ाम्स है वो अब सीबीएसई कंडक्ट कराएगी। एंड सुप्रीम कोर्ट ने भी इसको मतलब बता दिया है यहाँ पर, जैसे कि आप देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर डिसअपॉइंटेड मतलब स्टूडेंट्स होंगे, बट फ्रेंड्स जो ऑफिशियल अपडेट है वो मैं आपको दे रहा हूँ। तो फ्रेंड्स, आप जैसे कि देख सकते हैं, breaking, Supreme Court has dismissed the review petition filed against the decision that upheld CBSE's policy to conduct offline exam for class twelfth private compartment Patrachar students. तो फ्रेंड्स, अभी इसमें एक बात है कि जो ट्वेल्थ के स्टूडेंट्स हैं उनको यहाँ पर बताया गया है, बट टेंथ के स्टूडेंट्स के लिए ना तो अभी कोई मॉडरेशन पॉलिसी आई है और ना ऐसा कहा जा रहा है कि आपके एग्ज़ाम्स होंगे कि नहीं होंगे, ऐसा भी नहीं बताया जा रहा है। बट ट्वेल्थ के लिए यहाँ पर क्लियरली अब जो फाइनल डिसीज़न है वो आ चुका है कि आपके एग्ज़ाम्स कंडक्ट कराए जाएंगे। फ्रेंड्स, ये काफ़ी ज़्यादा मतलब गलत बात है क्योंकि स्टूडेंट्स को काफ़ी दिन तक ऐसे धोखे में रखा गया कि कैंसिल होंगे एंड नहीं होंगे, ऐसे मतलब रखा गया। फिर लास्ट में एकदम से मतलब कहा जा रहा है कि आपके एग्ज़ाम्स होंगे। तो फ्रेंड्स, काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट्स को यहाँ प्रॉब्लम आने आ, आ, मतलब आ रही है। तो फ्रेंड्स, बट फ्रेंड्स जो ऑफिशियल अपडेट है वो यही है। और फ्रेंड्स, काफ़ी सारे स्टूडेंट ये भी पूछ रहे थे कि आगे का क्या प्रोसेस रहने वाला है, admit card एंड आपका सैम्पल पेपर वगैरह, एंड आपको कैसे पता चलेगा कि किस टाइप का आपका पैटर्न आएगा पेपर का, तो वो मैं इस वीडियो में आगे आपको बताने वाला हूँ। पहले मैं आपके आपके साथ ये शेयर कर देता हूँ। फ्रेंड्स, ये सुप्रीम कोर्ट से जो आज आया है, तो आप जैसे कि देख सकते हैं इसमें कि जो ये ऑर्डर था इसमें लिखा है permission to file review petition is granted, the present review petition has been filed against the final judgment and order dated twenty second June twenty twenty one. We have pursued the review petition as well as the grounds in support thereof. In our opinion no case for review is made out, the review petition is accordingly dismissed. मतलब कि डिसमिस कर दिया गया है एंड आपको जो पहले जो सीबीएसई का डिसीजन था वो का वही रहेगा, ठीक है। वहीं अगर थोड़ा और डिटेल्स में देखें तो बार एंड बेंच का जो ऑफिशियल यहाँ पर जो आप देख सकते हैं अपडेट आ रखा है, जो कि मतलब सेम है, बट यहाँ पर थोड़ा और डिटेल्स में बता रखा है कि जो आपका जो सुप्रीम कोर्ट ने जो वेनसडे में वेनसडे को जो आपका जजमेंट था उसको डिसमिस करा है। जैसे कि आप देख सकते हैं, तो Supreme Court on Wednesday dismiss the review petition filed against a June twenty second judgment of the top court which had allowed the Central Board of Secondary Education to conduct physical slash off offline exam for private Patrachar and second chance compartment students for class twelfth. तो फ्रेंड्स, ये स्पेशली class 12th के लिए है, तो टेंथ के लिए अभी कोई ऐसा ऑफिशियल अपडेट नहीं आया है, तो ये class 12th के स्टूडेंट्स के लिए अपडेट आ रखा है, ठीक है। तो आप जैसे कि देख सकते हैं, अब bench of justice A M Khanwilkar and Dinesh Maheshwari pass the order stating that no case for review was made out. So फिर यहाँ लिख रखा है no case for review is made out, the review petition is accordingly dismissed the order said. मतलब कि जो आपकी रिव्यू आपकी जो रिव्यू पिटीशन है उसको डायरेक्टली डिसमिस कर दिया गया है बिना उसके ऊपर ध्यान दिए।
तो फ्रेंड्स आप एकदम पॉजिटिव रहें, आपको बिल्कुल भी घबराना नहीं है। और सीबीएसई इस बार मतलब जो पेपर है वो आपका थोड़ा आसान लेवल का कह सकते हैं बनाएगा, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर मिसअंडरस्टैंडिंग्स हो रखी है एग्ज़ाम से रिलेटेड। तो आपको है ना, अभी मैं बता देता हूँ आप सैम्पल पेपर कहाँ से देख सकते हैं, आपका पैटर्न कैसा रहने वाला है एग्ज़ाम का। तो आपको पॉजिटिव रहना है एंड आपको बिल्कुल टेंशन नहीं लेनी है, ठीक है। तो आप जैसे कि देख सकते हैं सीबीएसई की मैं एकेडमिक वेबसाइट पे आ चुका हूँ। तो यहाँ पर आप जैसे कि देख पाएंगे यहाँ पर सैम्पल क्वेश्चन पेपर का ऑप्शन आ रहा है, ठीक है। तो आप यहाँ से अगर आप डाउनलोड कर सकते हैं, आप जिस भी जैसे साइंस का आप कर सकते हैं एंड अलग-अलग जो भी आपकी ब्रांच है आप उस हिसाब से आप यहाँ से कर सकते हैं, ठीक है। एंड ईयर का भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो जैसे कि मैं ट्वेंटी ट्वेंटी वन का आपको दिखा देता हूँ। तो आप क्लास टेंथ एंड ट्वेल्थ दोनों का ऑप्शन आ रहा है यहाँ पर। जैसे आप class 12 पे क्लिक करेंगे तो आपके जितने भी सब्जेक्ट्स होते हैं वो सारे सब्जेक्ट्स यहाँ पर आ जाएंगे, ठीक है। तो पहला जो आपका कॉलम है इसमें यहाँ पर आपको जो, अ, सैम्पल क्वेश्चन पेपर मिल जाएगा एंड सेकंड में आपको यहाँ पर मार्किंग स्कीम भी मिल रही है, ठीक है। तो आप उस हिसाब से अपना प्रिपरेशन में और ज़्यादा बूस्ट अप कर सकते हैं। तो ये सीबीएसई के ऑफिशियल वेबसाइट पे ही आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो आप, अ, जिस भी सब्जेक्ट में जैसे आपके अगर कंपार्टमेंट है या फिर आप इम्प्रूवमेंट के स्टूडेंट है तो आप यहाँ से कुछ सैम्पल क्वेश्चन पेपर डाउनलोड करके एंड मार्किंग स्कीम से मैच करके आप अपने आप परफॉर्मेंस को इन्हेंस कर सकते हैं। और अगर आपको क्वेश्चन बैंक देखना है तो वो भी आपको क्वेश्चन बैंक भी यहाँ पर मिल जाएंगे। तो आप जैसे कि देख सकते हैं क्वेश्चन बैंक में भी आपको क्लास टेंथ एंड ट्वेल्थ दोनों के यहाँ पर ऑप्शन आते हैं और यहाँ पर आपके सब्जेक्ट्स भी दे रखे हैं, जो मेजोरिटी जो मेन सब्जेक्ट कोर सब्जेक्ट्स होते हैं वो सारे यहाँ पर आपको दिए हुए हैं, ठीक है। तो आप उनके क्वेश्चन बैंक से मतलब क्वेश्चंस भी आप यहाँ से निकाल सकते हैं सीबीएसई की ऑफिशियल वेबसाइट से। तो फिलहाल आपका ज़्यादा समय नहीं लेते हुए फ्रेंड्स ये ऑफिशियल अपडेट आ रही थी, जैसा कि मैंने आपको कहा था कुछ ऑफिशियल आएगा तो आपको ज़रूर इन्फॉर्म करूँगा। अगर आपका कुछ डाउट रहता है या कुछ आपका सजेशन है तो आप नीचे कमेंट्स में पूछ सकते हैं। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। Take care and bye bye.